टू चैनल दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। जैसे कि अभी ये पार्ट टू आपका होने वाला है, इससे पहले मैंने आपको कुछ करा रहा था क्लास सेवन का जो दोस्तों हिस्ट्री है, हिस्ट्री का हम समरी करा रहे थे, ठीक। तो मैं आपको पार्ट वन यानी कि उसमें एक चैप्टर नंबर वन से तीन तक करा कर मैं छोड़ दिया था, बीच में दूसरा वीडियो आपको देने लगा था, इसीलिए उसका जो हिस्ट्री का चैप्टर नंबर जो तीन तक हम किए थे उसके बाद से लेकर जो कि टोटल हम बताए थे कि इसमें नौ चैप्टर है, तो वहाँ पे तीन चैप्टर में आपको क्लियर करा दिया था। तो इस वीडियो में आपका बाकी जो चार से लेकर नौ तक बचा हुआ है दोस्तों, वो टोटल हम इसमें क्लियर कराएंगे, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले हम सबको बोलना चाहते हैं Happy Dussehra. आप लोग खूब घूमिए फिरिए, एंजॉय कीजिए, और जैसे ही आज का दिन खत्म होता है उसके बाद अपने कॉपी पेन अपने टेबल पर आ जाइए पढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत जल्द दोस्तों आपका शिक्षक का बहाली देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो बिना देर किए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। फिर से मैं बताना चाहता हूँ, ये जो क्लास आपका चल रहा है बिहार जो बीपीएससी में शिक्षक बहाली आने वाला है सेकेंड फेज का, उसका दोस्तों क्लास चल रहा है। ये वीडियो जो है आपका Bihar SCERT बुक का क्लास सेवन का हिस्ट्री का सेकेंड पार्ट है, जो कि हम चैप्टर नंबर फोर से लेकर चैप्टर नंबर नाइन तक पढ़ेंगे। आशा करता हूं इतना समझ गए होंगे। अगर चैप्टर नंबर फोर में आइएगा हिस्ट्री में, तो उसका नाम है मुगल साम्राज्य, ठीक है। तो इसमें क्या कुछ आपका वीवीआई पॉइंट दिया गया है, परीक्षा की दृष्टि से हम इसको ही देखते चलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है तुर्क, तुर्क आक्रमणकारी तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे निन्यानवे में भारत पर आक्रमण किया था। बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है कि जो तैमूर लंग था ये भारत पर कब आक्रमण किया था, तो याद रखिएगा तेरह सौ अंठानवे निन्यानवे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है चीज ये सब चीज दोस्तों, इसलिए आपको जानना चाहिए, आपको पता होना चाहिए ये चीजों को। मुगल वंश का संस्थापक कौन थे, तो वो था जहीरुद्दीन बाबर, जिसको बोला जाता है। ये चीज आपको पता होगा, याद होगा। आगे चलते हैं, अगला करके पॉइंट यहाँ पे देखिएगा तो अगला पॉइंट निकलकर आपका आता है कि बाबर ने अपना प्रथम आक्रमण जो किया था पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में बजौरा और भेरा को जीतकर वापस चला गया था, जो बाबर सबसे पहले आक्रमण किया था। सब लोग बोलते हैं कि बाबर जो पहले का आक्रमण किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में किया था, तो नहीं, ऐसा बात नहीं है। इससे पहले भी पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में दोस्तों बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था, लेकिन भेरा और बजौरा दो जगह थे, इसको जीत कर वो वापस चला गया था, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं क्या कुछ बाबर के बारे में दिया गया है। प्रमुख जो आते हैं उसका लड़ाई के बारे में यहाँ पे आता है कि बाबर ने कौन कौन से अपने जीवन काल में लड़ाई लड़े हैं। तो पानीपत का जो प्रथम लड़ाई था वो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था। उसके बाद जो खानवा का लड़ाई है था वो राणा सांगा और बाबर के बीच में हुआ था। जो चंदेरी का युद्ध था वो मेदिनी राय और बाबर के बीच में हुआ था। इन सारे लड़ाइयों में दोस्तों बाबर अपने जीवन काल में कोई भी लड़ाई हारा नहीं था, याद रखिएगा। और जो घाघरा का युद्ध हुआ था वो हुआ था अफगानों और बाबर के बीच में, ये चीज याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले हम बताना चाहेंगे कि जो भी लोग बिहार शिक्षक का दोस्तों तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कि उनको एक बहुत ही बेहतरीन तरीका कुछ ऐसा चीज मिल जाए जिससे उनका सिलेक्शन का पूरा गारंटी हो सके, तो उनके लिए मैं लेकर आ गया हूं BPSC six to eight selection kit. जिसको भी नोट्स चाहिए, दिए गए यहाँ पे जो नंबर देख रहा है इस पे हमको व्हाट्सएप कीजिएगा, मैं यहाँ पे सारा नोट्स आपको शेयर कर दूंगा। मात्र और मात्र जो अभी कीमत है दो सौ निन्यानवे रुपए, जो कि अभी ऑफर प्राइस चल रहा है, जो और रेगुलर प्राइस है इसका तीन सौ निन्यानवे है, ऑफर प्राइस दो सौ निन्यानवे में आपको मिल जाएगा। इसमें क्या मिलेगा देखिए, ये जो पेपर मैंने खुद से बनाए हैं, ये मटेरियल खुद से मैंने तैयार किए हैं, जो कि पिछला एग्जाम हो चुका है उसको मैंने टारगेट करके इसको बनाए हैं कि मतलब जिस तरीका का उसमें सिलेबस था इसको बिल्कुल उसी ढंग से हम तैयार किए हैं। इसमें जो भी आपका बिहार एससीईआरटी और एनसीईआरटी का बुक का दोस्तों समरी है क्लास छह से टेन तक, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। कोई भी bihar teacher का तैयारी कर रहा हो, चाहे वो छह से आठ के लिए कर रहा हो या नौ से दस के लिए कर रहा हो, ये जो भी मटेरियल यहाँ पे लिखा गया है क्लास छह से दस तक उनको तो बुक्स करना ही करना है, चाहे वो सोशल साइंस के बच्चे हो या साइंस के बच्चे हैं या मैथ के बच्चे हो। मैथ को भी मैथ बनाना पड़ेगा नाइन्थ टेंथ का अच्छा अच्छा क्वेश्चन है उसमें, ठीक है। उसके बाद इसमें जो कंटेंट मिलेगा, जो भी बीपीएससी का अभी टीआरई एग्जाम हुआ है वो भी मैंने मैं पेपर इसमें इंक्लूड करूंगा, वो भी पेपर मैं आपको दूंगा। और साथ ही साथ बीपीएससी में आज तक जितने भी परीक्षाएं लिए हैं उसमें जो भी सवाल बने हैं वो सारा का सारा मैं चैप्टर वाइज आपको यहाँ पे एमसीक्यूज दूंगा। उसके साथ ही मैथ में भी दूंगा सवाल और उसको सोल्यूशन भी आपको उसी के साथ में इंक्लूड करके पीडीएफ में दूंगा। ये सारा जो मटेरियल दूंगा ये पीडीएफ फॉर्म में दोस्तों दूंगा। आप हमको व्हाट्सएप पे यहाँ पे इस नंबर पे व्हाट्सएप कीजिएगा, पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट सेंड कीजिए, मैं तुरंत आपको ये सारा मटेरियल आपको दे दूंगा। जो मोस्ट इस मटेरियल में वीवीआई है वो है आपका टॉप 500 current affair. इससे पहले वाले एग्जाम में मैंने टॉप 500 current affair दिए थे, उसमें से हूबहू बहुत सारे सवाल, मुश्किल से 10 से 15 सवाल मैक्सिमम, मतलब इसमें हर कि मतलब लड़ा था उसमें लोगों ने हमको बताया था ये चीज, ठीक है। तो जिनको भी चाहिए दिए गए नंबर पर हमको व्हाट्सएप कीजिए, बहुत ही बेहतरीन चीज है। आपका जो सिलेबस है दोस्तों उसको टारगेट करके ये चीज बनाया गया, ठीक है। चलिए हैं अपने हम कंटेंट की तरफ चलते हैं, आपका यहाँ पे जो हम पढ़ा रहे थे, ठीक। तो इसमें आते हैं आपका बाबर की लड़ाई तो हम लोगों ने पढ़ ली, आगे आते हैं बाबर के बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं। बाबर ने यहाँ पे अगर देखिएगा तो दिया गया है कि इसने पहली बार तोप का प्रयोग किया और 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो गई, ठीक है। पहले आगरा के आराम बाग में उसे दफनाया गया, फिर काबुल में उसको दफनाया गया। याद रखिएगा बाबर को दो बार दफनाया गया। पहला जो था दफनाया गया था वो आगरा के आराम बाग में दफनाया गया था, ठीक है। और दूसरा बार वहां से हटाकर उसको काबुल में किया गया, जो कि उसका मतलब अपने जीवन काल में वो बोला था कि अगर के मैं जहां मरता हूं तो हमको काबुल में दफनाया जाए, तो वहां से हटाकर किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी बाबर के लिए क्लास सेवन में दिया गया था मैंने आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ पे आता है दिया गया हुमायूं के बारे में। हुमायूं के द्वारा थोड़ा सा एक युद्ध देता है कि चौसा का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, तो याद रखिएगा हुमायूं और शेरशाह के बीच में हुआ था। और जो कन्नौज और बिलग्राम का युद्ध जिसको बोलते हैं वो हुमायूं और शेरशाह के बीच में ये भी हुआ था। तो ये दो चीज याद रखिएगा, चौसा की लड़ाई और कन्नौज की लड़ाई हुमायूं और शेरशाह के बीच में ही हुआ था। दीनपनाह नगर के जो पूछता है कि स्थापना किसने किया था, तो ये हुमायूं ने किया था। ये देखिए, ये जो भी मैंने कंटेंट मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब आप क्लास सेवन का बुक्स पढ़िएगा ना, तो मतलब आपको अगर के पंद्रह पेज पढ़िएगा ना, तो उसमें से पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको नजर आएंगे कि जो कि परीक्षा के लिए आपका महत्वपूर्ण है। वही सब पॉइंट को मैं इस नोट्स में आपको इंक्लूड कर दिया हूं। इसीलिए बोलता हूं कि अगर के आपको टाइम बचाना है, बेहतरीन कंटेंट चाहिए, तो दिए गए नंबर पर हमको व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपको ये सारा पीडीएफ जो आप इसमें भी देख रहे हैं, ये सारा कुछ मैं वहां पे आपको ऐड करके सेंड कर दूंगा, ताकि आपको आने वाली परीक्षा के लिए ज्यादा परेशानी झेलना नहीं पड़े। ठीक है, अगला है यहाँ पे अकबर के बारे में दिया गया है। अकबर तेरह वर्ष की उम्र में बादशाह बना था। देखिए, ये हूबहू सवाल अभी जो RRB NTPC railway NTPC exam हुआ है दोस्तों, उसमें ये पूछा गया था कि अकबर कितनों सालों में मतलब अपने गद्दी पर बैठा था। वहां पे ऑप्शन में था तेरह वर्ष। बहुत सारे लोगों को तो हवा ही नहीं लगा, क्योंकि ये सब चीज केवल एससीईआरटी एनसीईआरटी में ही चीज मिलेगी, वो लूसेंट वगैरह में ये चीज उतना अच्छे से नहीं दिया गया है। ठीक है, अगला पॉइंट यहाँ पे जैसे कि देखिएगा, मालवा एवं गोंडवाना पर क्रमशः अकबर ने पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में एवं गोंडवाना पर पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अधिकार कर लिया। ठीक है, अकबर का जो संरक्षक है दोस्तों बैरम खां, ये पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ साठ ईस्वी तक ये संरक्षक था बैरम खां। याद रखिएगा, बैरम खां ही अकबर का संरक्षक था। ये तेरह साल की उम्र में तो गद्दी पर बैठ गया था, लेकिन इसका सारा देखना भाल करना ये सब बैरम खां के हाथ में था। तो ये बहुत चीज अच्छे से पूछा जाता है सवाल आपसे। अगला पॉइंट निकल कर यहाँ पे आता है, अगर के दे, देखते देखिएगा यहाँ पे तो कि पानीपत का जो दूसरी लड़ाई हुआ था, ठीक है, अकबर और हेमू के बीच में हुआ था जो दूसरा लड़ाई। प्रथम लड़ाई को जैसे कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अभी इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था, और जो दूसरा लड़ाई था वो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, जिसमें अकबर की विजय हुई थी, वो मैंने जीत गया था। जो हल्दी घाटी का लड़ाई था दोस्त, वो हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में, जिसमें राणा प्रताप की पराजय हुई थी, यानी कि राणा प्रताप और अकबर के बीच में होता है, जिसमें राणा प्रताप की हार हो जाती है। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। अगला है मतलब अकबर की मृत्यु जो हुआ था सोलह सौ पांच ईस्वी में हुई, एवं इसे सिकंदरा जो अभी वर्तमान में आगरा में है उसमें दफनाया गया था, याद रखिएगा। इसके दरबार में नवरत्न रहते थे। देखिए नवरत्न ये हमेशा पूछा जाता था किसके दरबार में नवरत्न रहते थे और नवरत्न के कौन कौन है आप लोगों को पता होगा तो जरूर से जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आखिर अकबर के दरबार में दरबार में वह कौन से नवरत्न रहते थे। नौ का नाम लिखिएगा आप जल्दी से। अगला है यहाँ पे इसने देखिए अकबर के द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण किया कराया गया काम भी कभी पूछता है। जैसे में है इबादत खाना की स्थापना इन्होंने पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया था। दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बिरासी में किया था। मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में किया था। ठीक है, और सबसे इंपोर्टेंट यहाँ पे निकल कर आपका आता है, जैसे कि यहाँ पे देखिएगा है, क्या है कि भारत महाभारत का फारसी अनुवाद, देखिए फारसी अनुवाद महाभारत का क्या था, उसका नाम रज़मनामा था। किसके द्वारा कराया गया था? वो कराया गया था बदायूनी के द्वारा। किसके काल में? अकबर के काल में। ये चीज याद रखिएगा, हमेशा सवाल पूछता है, ठीक है। अगला है कि पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा पर इसने कर प्रबंध किया था, यानी कि तीर्थ यात्रा पर जो मतलब कर लग रहा था, यहाँ पे जो जजिया कर था उसको यहाँ पे बंद कर दिया गया था पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में। ये चीज याद रखिएगा। आईने अकबरी एवं अकबर नामा की रचना अबुल फजल ने किया था, बहुत बार ये सवाल पूछा जा चुका है। अकबर ने सुलह ए कुल, जिसे सर्वत्र शांति, देखिए अकबर जो आदमी था ना वो शांति पर विश्वास रखने वाला था, ये तोड़फोड़ करने वाला आदमी नहीं था, ठीक है। तो इसको सर्वत्र शांति की स्थापना किया था, सुलह ए कुल की स्थापना किया था, याद रखिएगा। इसके बाद गद्दी पर जो बैठता है इसका बेटा, जिसको जहांगीर बोलते हैं, खुर्रम बोलते हैं, यही गद्दी पर बैठता है अकबर के बाद में। अकबर जो है जहांगीर को, जिसको सलीम भी बोलते हैं, ये बचपन में इसको शेखू बाबा कह के पुकारता था। कौन? अकबर जहांगीर को ये चीज बोलता था। जहांगीर ने अर्जुन देव को खुसरो की मदद करने के लिए यहाँ पे मृत्यु दंड का सजा दे देता है। पूछा जाता है आपसे कि अर्जुन देव की हत्या किसने, किस मुगल शासक ने कराया था, तो वो जहांगीर ने कराया था, आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद आता है यहाँ पे William Hawkins, sir Thomas Roe, William Finch आदि जो भी मतलब अंग्रेज अधिकारी थे यहाँ पे जहांगीर के दरबार में आए थे। William Hawkins, sir Thomas Roe, William Finch, सबसे पूछे ज्यादा जो पूछने जाने वाला है ये विलियम हॉकिंस किसके दरबार में आया था, तो जहांगीर के दरबार में आया था। ये चीज आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं अगला पॉइंट क्या है, इसने दो अस्पा और सी अस्पा नामक प्रथम चलाई थी। किसने? जहांगीर ने। उस्ताद मंसूर और अबू हसन जो थे वो जहांगीर के दरबार में दोस्तों चित्रकार थे, याद रखिएगा ये चीजों को। इसने सिकंदरा में अकबर का मकबरा एवं लाहौर की मस्जिद बनवाई। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अकबर का मकबरा किसने बनवाया था, तो ये जहांगीर खुर्रम ने बनवाया था। इसके बाद यहाँ से स्टार्ट होता है आपका इसका बेटा शाहजहां का कार्यकाल। इसको देख लेते हैं कि इसके कार्यकाल में क्या कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज घटना घटी है आपके जो किताबों में दिया गया है। जहां शाहजहां लोग चार भाई थे, इन्हीं चार भाइयों के बीच में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ था, ये पता होना चाहिए। स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है शाहजहां का। जिधर आप गर्दन घुमाइएगा वहां पे, जैसे वो चाहे लाल किला हो या मोती मस्जिद हो या ताजमहल हो, कुछ भी हो, सब इसी के द्वारा बनवाया गया है, शाहजहां के द्वारा ही बनवाया गया है, ठीक है। तो इसीलिए इसको स्थापत्य कला का इसके मतलब कार्यकाल को स्वर्ण युग कहा जाता था, ठीक है। जामा मस्जिद, आगरा किले में मोती मस्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास, ताज महल, शीश महल आदि इसी ने बनवाया है। किसने? शाहजहां ने ये चीज बनवाया है, याद रखिएगा। ताजमहल का निर्माण कलाकार उस्ताद अहमद लाहौरी था, उसका जो कलाकार था, ठीक है। दारा शिकोह ने उपनिषदों का अनुवाद जो सिर ए अकबर नाम से कराया था। आपसे सवाल बहुत बार ये पूछा जा चुका है कि उपनिषद का अनुवाद किसने कराया था, तो दारा शिकोह ने कराया था, जो इसका नाम रखा था सिर ए अकबर नाम रखा था इसके, ठीक है। अगला पॉइंट निकलकर यहाँ पे आपका क्या कुछ दिया गया है, जैसे कि देख सकते हैं, सिजदा एवं पैबोस की प्रथा इसने समाप्त किया था, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। अब आपसे पूछा जाता है कि इस सिजदा एवं पैबोस का प्रथा किसने लागू किया गया था, तो आप जरूर से जरूर कमेंट सेक्शन में हमको बताइएगा कि सिजदा और पैबोस का प्रथा किसने लागू किया गया था, ठीक है। और इसने जो समाप्त किया था तो यहाँ पर दिया गया है आपका ये समाप्त किया था, ठीक है। तो उसके बाद ये समझ गए होंगे, आगे मैं बता दूंगा किसने किसने लागू किया था। ये भी पूछा जाता है किसने लागू किया गया था, और ये पूछा जाता है कि किसने खत्म किया था, तो खत्म किया था तो मैंने तो, तो यहाँ पे बता ही दिया, ठीक है। चलते हैं अगला में यहाँ पे औरंगजेब के बारे में यहाँ का क्या कुछ दिया गया है। इसके समय मुगल साम्राज्य अफगानिस्तान से लेकर तमिलनाडु तक फैला था। समझ जाइए, अफगानिस्तान अगर के भारत का अगर के नक्शा देखिएगा कि मान के चलिए कि यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों आपका अफगानिस्तान है, अगर के भारत का नक्शा में देखिएगा तमिलनाडु यहाँ पे, मतलब इसको अफगानिस्तान से लेकर संपूर्ण भारत पर इसका पूरा अधिकार हो गया था, उसी के बारे में यहाँ पे दिया गया था। सोलह ईस्वी में सती प्रथा पर इसने प्रतिबंध लगाया था और सत्रह सौ उनासी ईस्वी में जजिया कर पुनः लागू, लागू किया था इसने। मैंने ऊपर में बताया कि अकबर ने जजिया कर को खत्म कर दिया था। देखिए अकबर ये जजिया कर था कि जो भी मतलब नॉन मुस्लिम्स थे, अगर कि वो अपने धार्मिक स्थल पे जाते थे तो उनसे टैक्स लिया जाता था। ऐसा नहीं है केवल नॉन मुस्लिम से लिया जाता था, मुस्लिम से भी लिया जाता था, तो उसका दूसरा नाम था, ठीक है। यहाँ पे जो जजिया कर था वो नॉन मुस्लिम के लिए लगाया गया था, तो उसने वो खत्म कर दिया था अकबर ने। लेकिन औरंगजेब आता है और इसको पुनः लागू करते हैं सत्रह सौ उनासी ईस्वी में, याद रखिएगा चीज। इसे जिंदा पीर, शाही दरवेश आदि नामों से जाना जाता है। और सोलह सौ पचासी ईस्वी में इन्होंने बीजापुर पर और सोलह सौ सतासी ईस्वी में गोलकुंडा पर यह अपना अधिकार कर लेता है। कौन? औरंगजेब। उसके बाद यहाँ पे इंपोर्टेंट पॉइंट आता है एक कि दिल्ली में लाल किले में मोती मस्जिद का इन्होंने निर्माण कराया। देखिए आपसे पूछा जाता है यहाँ पे दो सवाल, आगरा में मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया, तो याद रखिएगा जो आगरा का मोती मस्जिद था उसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था, ठीक है। और जो दिल्ली का यहाँ पे मोती मस्जिद है, जैसे कि लाल किला में जो है, यहाँ पूछता पूछेगा आपका कि दिल्ली का मोती मस्जिद में किसने अपना यहाँ पे मोती मस्जिद का निर्माण कराया, तो वो कराया था आपका औरंगजेब। ये दोनों चीज आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं अगला पॉइंट की तरफ कि क्या कुछ यहाँ पे आपका नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है। अगला पॉइंट देखिएगा यहाँ पे कि औरंगाबाद में बीवी का मकबरा बनवाया और पत्नी रबिया दुर्रानी थी इसकी।
औरंगजेब ने बीवी का मकरा बन, मकबरा बनवाया था जिसका नाम राबिया उद्दौरानी का मकबरा था। औरंगजेब ने सिखों के नवे गुरु तेग बहादुर को 1675 ईस्वी में इन्होंने हत्या करवा दी थी। ये बहुत महत्वपूर्ण इंपोर्टेंट चीज है, बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है कि सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवाया था, किसके द्वारा करवाया गया था, तो वो औरंगजेब आता है यहाँ पे। 1707 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो जाती है और उसे खुलदाबाद में दफनाया जाता है, आप लोग याद रखिएगा। सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में ईरान के शासक ने दिल्ली पर आक्रमण किया, ठीक है, यहाँ पे याद रखिएगा सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी का बात हो रहा है। अगला पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट नहीं, आपका यह चैप्टर चार समाप्त होता है और यहां से स्टार्ट होता है आपका चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है। चैप्टर नंबर फाइव का जो नाम है शक्ति के प्रतीक के रूप में वास्तुकला, किले एवं धार्मिक स्थल, ठीक है। चलते हैं, क्या कुछ इसमें पॉइंट दिया गया है। पुरी का जगन्नाथ मंदिर या खजुराहो का मंदिर नागर शैली में बने हैं। देखिए खजुराहो का मंदिर और पुरी का जगन्नाथ मंदिर दोनों सेम है, ठीक है। जिस भाग में देवता की मूर्ति होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको गर्भगृह बोलते हैं, ठीक है। आप लोग ये दोनों याद रखिएगा, या नहीं होगा मतलब ये जो दोनों है यहाँ पे पुरी का जगन्नाथ मंदिर और खजुराहो का मंदिर जो है ये नगर नागर शैली का बना हुआ है। पूछता है सवाल आपसे। जो यहाँ पे कोणार्क का कोणार्क का सूर्य मंदिर है दोस्तों, वो जिसे सात रथ वाला मंदिर भी बोला जाता है, याद रखिएगा। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे है, तो ये मदुरई में है। गोपुरम पूछा जाता है कि गोपुरम आखिर में है क्या, कि ग्रामीण शैली में बने मंदिर के प्रवेश द्वार को यहाँ पे गोपुरम कहा जाता है, याद याद रखिएगा ये चीज, मतलब मंदिर के प्रवेश प्रवेश द्वार को गोपुरम कहा जाता है, ये चीज भूलिएगा नहीं। अगला यहाँ पे आता है आपका, जैसे कि देख सकते हैं कि बृहदेश्वर मंदिर जो है ये तंजौर में हुआ, तंजौर में स्थित है, जो तंजौर वर्तमान में तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है। इसका निर्माण राजा राजदेव ने करवाया था, याद रखिएगा। सुंदेश्वर मंदिर भी जो है यो ये मदुरई में स्थित है, तमिलनाडु के मदुरई में। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण जो कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, जो कि दिल्ली में स्थित है। उसके बाद कुतुब मीनार का जो निर्माण था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा कराया गया था। यह पांच मंजिला इमारत है दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या मंजिला, पांच मंजिला, यहाँ पे गलती टाइपिंग हो गया है, याद रखिएगा, महिला नहीं मंजिला है ये। पांच मंजिला इमारत है एवं इसकी जो ऊंचाई है बहुत भी आई है कि पूछता है कि कुतुब मीनार का ऊंचाई कितना है, तो याद रखिएगा इकहत्तर पॉइंट चार मीटर इसका टोटल टोटल ऊंचाई है, ठीक है। चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट जैसे ही आइएगा तो यहाँ पे देखिए दिया गया है कि पहली मंजिल, पांच मंजिल तो बता दिया ना कुतुब मीनार का, तो इसका पहली मंजिल जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया था। उसके बाद अगला जो तीन मंजिला था वो इल्तुतमिश के द्वारा बारह सौ उनतीस में बनवाया गया था, ठीक है।
जो इसमें बनाने जाने में मतलब जो यूज हुआ था उसमें देखिए बालू, सफेद बालू का पत्थर तथा संगमरमर से निर्माण हुआ था इसका, ठीक है। और इसका जो प्रवेश द्वार है उसको अलाई दरवाजा बोला जाता है। अटाला देवी का मंदिर मस्जिद जो है वो यहाँ पे है जौनपुर में। उसके बाद यहाँ पे है मलिक बया का मकबरा बिहार शरीफ में स्थित है, बिहार के बिहार शरीफ में। और आगरा के फतेहपुर सीकरी किले का निर्माण अकबर ने करवाया था। फतेहपुर सीकरी का ही निर्माण किसने करवाया था? तो अकबर ने करवाया था। ये कहाँ पे स्थित है? आगरा में स्थित है। ये सारा चीज आपको याद होना चाहिए। एतमाद उद दौला के मकबरे में पहली बार रंगीन पत्थरों से पच्चीकारी का प्रयोग किया गया था, याद रखिएगा ये चीजों को। अगला पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला पॉइंट जैसे ही आइएगा तो यहाँ पे आपका दिया गया है कि शाहजहां ने दिल्ली में सोलह सौ तिरह, सॉरी, सोलह सौ अड़तीस ईस्वी में शाहजहांबाद नगर की स्थापना की तथा लाल किले का निर्माण करवाया। कब? 1638 ईस्वी के दोनों घटना है, याद रखिएगा। शेर शाह का मकबरा जो स्थित है सासाराम, जो कि अभी रोहतास जिला है, बिहार का ही है, ये चीज आपको याद रखिएगा। सासाराम के जिला रोहतास के सासाराम में अफगान शैली से निर्मित है। इसका निर्माण 1645 ईस्वी में कराया गया था, ये चीज याद रखिएगा। और यहाँ से आपका चैप्टर नंबर फाइव खत्म होता है और स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर सिक्स। इसमें देख लेते हैं क्या कुछ आपका मोस्ट इंपोर्टेंट दिया गया है आपके बुक्स में पढ़ने के लिए। इसका नाम है शहर व्यापारी एवं कारीगर, ठीक है। चोल कांस्य मूर्तियां लुप्त मोम विधि से बनाई जाती है, याद रखिएगा। जो जो चोल काल में कांस्य की मूर्तियां थी वो कौन सी विधि से बनाया जाता था? तो लुप्त मोम विधि के द्वारा ये बनाया जाता था। 1620-21 ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा रेशम से धागे बनाने का कारखाना का निर्माण किया गया था। और 1580 ईस्वी में अकबर ने टस, टकसाल की शुरुआत की थी। टकसाल मतलब जहां पे सिक्कों की ढलाई होती है उसको टकसाल बोला जाता है, आप लोग याद रखिएगा। सबसे पहले टकसाल की शुरुआत किसने किया? अकबर के द्वारा 1580 ईस्वी में इसका शुरुआत किया गया, ठीक है। चलते हैं अगला पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट ने यहाँ बस ये चैप्टर में आपका उतना ही दिया गया था। यहाँ पे न्यू चैप्टर स्टार्ट होता है जिसका नाम है आपका चैप्टर नंबर सेवन, सामाजिक सांस्कृतिक विकास, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या कुछ है आपका मोस्ट इंपोर्टेंट चीज। बिहार के पहले सूफी संत इमाम ताज फकीर थे, ठीक है। हलवा और जो समोसा है दोस्तों, ये दोनों खाना जो है इस्लाम के अनुयायियों के द्वारा भारत में लाया गया था। ये भारत में पहले हलवा और समोसा नहीं थे। अरबों के द्वारा भारत में कागज बनाने की तकनीक लाई गई। पूछा जाता है सवाल आपसे, सबसे महत्वपूर्ण है ये कि भारत में कागज बनाने की कला किसके द्वारा विकसित किया गया है, तो वो अरबों के द्वारा विकसित किया गया है। उसके बाद यहाँ पे अगला पॉइंट निकल कर आता है आपका, जैसे कि देख सकते हैं कि इस्लाम धर्म में जात पात नहीं था, ठीक है, लेकिन आगे आते आते इसमें भी जात पात हो गया। लेकिन इस्लाम धर्म अपनाने वाले उच्च जाति के लोगों को अशफाक और निम्न जाति के लोगों को अंजलाफ कहा जाता था, ठीक है। स्टार्टिंग में इस्लाम धर्म में जाति प्रथा नहीं था, लेकिन उसमें भी लोग धीरे धीरे आते आते उसमें भी मतलब जातिवाद हो गया, अभी भी है ये चीज। उसके बाद से ही मुसलमान में भी में भी जाति विभाजन हुआ, जैसे कि अभी बताएं जो उचले जाति जाति है उसको अशफाक बोला जाता है और जो निचली जाति है उसको अंजलाफ बोला जाता है, ठीक। भक्ति आंदोलन को आम लोगों तक पहुंचाने का श्रेय अलवर और नयनार संतों के द्वारा कहा जाता है। ये जो अलवर और नयनार संत थे ये साउथ के संत थे, इन्होंने ही पूरे भारत में भक्ति आंदोलन का प्रचार किए थे। जो नयनार थे दोस्तों वो शैव के उपासक थे, पूछा जाता है आपसे, और जो अलवर मतलब उपासक थे वो वैष्णव धर्म के उपासक थे, ठीक है। कुल मिलाकर नयनार संतों की जो संख्या थी वो तिरसठ नयनार संत थे और जो अल, अलवर संत जो थे वो टोटल के टोटल बारह अलवर संत थे। ये चीज याद रखिएगा, ठीक। अगला पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे है कि शंकराचार्य का जन्म केरल में हुआ। इन्होंने चारों दिशाओं में मठ की स्थापना की। इन्होंने अद्वैतवाद के सिद्धांत का प्रतिपादित किया। आपसे बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है कि भारत में अद्वैतवाद के संस्थापक किसे माना जाता है, तो वो शंकराचार्य जी को माना जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। और सबसे इंपोर्टेंट है कि शंकराचार्य के द्वारा चारों दिशाओं में स्थित बौद्ध ये मठ कहाँ कहाँ पे है, तो सबसे पहले उत्तर में याद रखिएगा, उत्तर में बद्री का श्रम है यहाँ पे, जो कि उत्तराखंड में यहाँ पे स्थित है, ठीक है। दक्षिण दिशा में श्रृंगेरी है जो कि तमिलनाडु में स्थित है। उसके बाद यहाँ पे आता है पूरब और पश्चिम में, तो पूरब में जब जाइएगा तो वही पुरी में जो कि उड़ीसा में स्थित है, और पश्चिम में जो है द्वारिका गुजरात में ये स्थित है। तो ये चार मठ है मोस्ट इंपोर्टेंट, आप लोग याद रखिएगा। रामचरित मानस की रचना तुलसीदास ने किया था। भारत में सबसे पहले सूफी खानकाह की स्थापना का श्रेय सुहरवर्दी सिलसिले के संत बहाउद्दीन जकरिया को है। यहाँ पे दो सवाल पूछेगा आपसे कि सुहरावर्दी सिलसिले के संस्थापक कौन थे? बहाउद्दीन जकरिया। और भारत में इसको फैलाने का श्रेय किसको जाता है? तो उसका भी आंसर होगा बहाउद्दीन जकरिया को ये जाता है। अगला यहाँ पे पॉइंट निकल कर आता है आपका कि चिश्ती संप्रदाय की स्थापना मोइनुद्दीन चिश्ती ने की, इसको लोकप्रिय बनाने का श्रेय निजामुद्दीन औलिया को जाता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज आप लोग याद रखिएगा, चिश्ती संप्रदाय का स्थापना मोइनुद्दीन चिश्ती, इन्हीं का मकबरा जो कभी अजमेर में स्थित है, आप लोग याद भी ये भी रखिएगा, ठीक है।
अगला पॉइंट है यहाँ पे कि बिहार शरीफ में मनेर साहब की मंजार है। यहाँ पे पूछा जा सकता है, हो सकता है, तो यहाँ पे बुक में दिया गया था तो मैंने इंक्लूड कर दिया। अब यहाँ पे आपका चैप्टर नंबर सेवन समाप्त होता है और स्टार्ट होता है chapter number eight. Chapter number eight का जो नाम है क्षेत्रीय संस्कृति का उत्कर्ष, इसका नाम है। विजयनगर साम्राज्य में तेलुगु साहित्य का विकास हुआ। बहमनी राज्य में मराठी प्रशासन की भाषा रही। देखिए बहमनी राज्य में जो उसका प्रशासन की जो भाषा था वो मराठी था, याद रखिएगा। नुसरत शाह ने रामायण और महाभारत का बंगाली में अनुवाद कराया। मैंने आपको ऊपर में बताया कि जो महाभारत का बदायूनी ने, ने यहाँ पे जो अनुवाद कराया था वो रज़मनामा के नाम से कराया था, जो कि बताया, जो कि अरबी भाषा में था। और यहाँ पे इसने, यहाँ पे नुसरत जो शाह थे वो बंगाली में यहाँ पे आपका रामायण और महाभारत का अनुवाद कराता है, तो याद रखिएगा। उर्दू भाषा अरबी, फारसी और तुर्की का मिश्रित भाषा है। तो देखिए उर्दू जो है भारत में भी बोला जाता है, तो इसमें तीन भाषा इंक्लूडेड है, अरबी भाषा, फारसी भाषा और तुर्की भाषा। उर्दू का हो सकता है पूछ दे आपका कि उर्दू का आखिर अर्थ क्या होता है। अब आपके कोई मुस्लिम दोस्त होंगे तो उससे पूछिएगा थोड़ा कि सर कि उर्दू का मतलब अर्थ क्या होता है, उसको देखिएगा पता है कि नहीं है। जो उर्दू का शाब्दिक अर्थ होता है वो शिविर या खेमा, यानी कि जहाँ पे मतलब हम लोग रहते नहीं है कुछ टेम्प्रोरी समय के लिए इसे खेमा लगाकर, शिविर लगाकर, तो उसको मतलब उसका अर्थ होता है उर्दू का। ठीक, अगला पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पे है कि आपका अमीर खुसरो ने उर्दू भाषा को रेख्ता व हिंदवी का नाम दिया था। किसने? अमीर खुसरो ने। अलाओल ने जौनपुर के मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा हिंदी में रचित पद्मावत का बंगला में अनुवाद कराया। यहाँ पे देखिए दो सवाल आपसे पूछेगा, पद्मावत की रचना किसने किया? मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा हिंदी भाषा में यह किया गया था, लेकिन इसका बांग्ला में ट्रांसलेशन कराया गया था अलाओल के द्वारा। ये चीज, दोनों चीज आप लोग याद रखिएगा। ठीक, अगला पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला पॉइंट अगर के देखिएगा यहाँ पे है आपका अगला पॉइंट कि हिंदी की उत्पत्ति मगही अपभ्रंश से हुई है। हिंदी की उत्पत्ति जो है मगही भाषा बोलते हैं, उसी का प्राचीन भाषा से मतलब इसका उदय हुआ है। विद्यापति जो है मैथिली के एक मैथिली के प्रसिद्ध कवि है दोस्तों। ठीक, यहाँ पे अगला पॉइंट निकल कर आपका आता है, क्या अगला पॉइंट निकल कर आता है, जिससे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि है गजल का जो संग्रह है वो दीवान कहलाता है। जो भी लोग आपके गजल लोग सुनते होंगे जो, तो उसको बोलिएगा कि तुम गजल नहीं दीवान है। ठीक है, दीवाना नहीं दीवान है, दीवाना मत बोलिएगा उसको, बुरा लग जाएगा। अगला पॉइंट है यहाँ पे, ये चैप्टर यहाँ पर खत्म होता है आपका चैप्टर नंबर एट। इसमें कुछ सवाल दिए गए हैं, देख लीजिए थोड़ा कि उर्दू की उत्पत्ति किस शताब्दी में हुई, तो ग्यारहवीं शताब्दी में इसकी उत्पत्ति होती है। उर्दू का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो शाब्दिक अर्थ इसका शिविर है। ईरानी सिंधु को क्या कहते हैं थे? तो जो ईरानी लोग थे यानी कि हिंदू तो वो सिंधु को हिंदू बोलते थे। ठीक है, अगला पॉइंट के तरफ निकल कर आते हैं। अगला सवाल जैसे कि यहाँ पे देखिएगा जो दिया गया है कि तुलसीदास ने किस ग्रंथ की रचना की? तो रामचरितमानस की मतलब रचना किए थे। और यहाँ पे आपका चैप्टर नंबर एट समाप्त होता है और स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर नाइन। इसमें देखते हैं क्या कुछ आपका इंपॉर्टेंट है कि अठारहवीं शताब्दी में नई राजनीतिक संरचनाएं इसका चैप्टर का नाम है। तो इसमें देख लेते हैं क्या कुछ आपका दिया गया है। यहाँ पे देखिए दिया गया है कि अठारहवीं सदी का सर्वश्रेष्ठ राजपूत शासक जो थे आमेर के राजा जयपुर के जो थे वो सवाई जयसिंह थे। ठीक है, इन्होंने जयपुर शहर की स्थापना की। एवं थोड़ा और ऊपर कर लेते हैं, यहाँ पे है, इन्होंने किसने सवाई जयसिंह के द्वारा के बारे में बताया जा रहा है। इन्होंने जयपुर शहर की स्थापना की एवं यूक्लिड की पुस्तक जो थी रेखा गणित जो था, पूछा जाता है आपसे कि रेखा गणित का मतलब आविष्कार किसने किया था, तो यूक्लिड ने किया था। नाइन्थ क्लास या टेंथ क्लास के जब आप पढ़िएगा तो इसमें यूक्लिड के बारे में पढ़ने को मिलता है मैथ के बुक्स में आपको। ठीक है, तत्वों का संस्कृत में अनुवाद कराया, जो रेखा गणित यूक्लिड के द्वारा लिखा गया था उसका संस्कृत अनुवाद कराते हैं सवाई जयसिंह ने। ठीक है, अब आगे में आते हैं, पढ़ते हैं शिवाजी के बारे में कि क्या कुछ आपका यहाँ पे दिया गया है। जैसे ही आगे बढ़िएगा तो यहाँ पे आता है आपके शिवाजी के बारे में पढ़ने के लिए। इनका जो जन्म हुआ था हुआ था सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शाहजी भोसले के घर में हुआ था। इनका जो माता जी थे वो जीजाबाई थे और पिता जो थे शाहजी भोसले इनका पिताजी का नाम था। ये दोनों चीज याद रखिएगा कि शिवाजी का जन्म सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में। ठीक है, रायगढ़ के किले में इन्हों, इनका राज्याभिषेक होता है। अपने क्षेत्र के बाहर पड़ोसी राजाओं पर चौथ कर एवं सरदेशमुखी नामक दो भू राजस्व कर लगाते हैं। आपसे बार बार सवाल बहुत बार पूछा गया है कि जो चौथ था और एक आता है सरदेशमुखी, सरदेशमुखी यहाँ पे लिख देता हूं, ये दोनों चीज पूछा जाता है आपसे कि ये जो दोनों थे ये क्या थे, तो ये दोनों भू राजस्व कर थे, भूमि कर था। अब ये लगाया गया था शिवाजी के द्वारा। ये दोनों चीज आप लोग बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। अगर कि शिवाजी से सवाल पूछता है तो यही दोनों पूछता है कि ये दोनों कर किनके द्वारा लगाया गया था, तो ये चीज याद पता होना चाहिए आपको। शिवाजी का जो मृत्यु होता है सोलह सौ अस्सी ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है और पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठा एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुई, जिसमें मराठा को हार हुई थी, जो कि तीसरा लड़ाई कब हुआ था सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। आप लोग याद रखिएगा ये चीजों को। अगला पॉइंट की तरफ आते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पे देखिए जैसे कि दिया गया है कि जाट राज्य की स्थापना भरतपुर में चूड़ामन और बदन सिंह के नेतृत्व में हुआ। इसका पूर्ण विकास सूरजमल के नेतृत्व में हुआ। तो जाट का जाट राज्य की स्थापना किसने की? चूड़ामल ने की थी। और इसका जो विस्तृत विकास हुआ था वो सूरजमल के नेतृत्व में हुआ था। तो याद रखिएगा आप चीज आप लोगों को। यहाँ पर देख लेते हैं कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में शिवाजी के बारे में। शिवाजी के दरबार में अष्ट प्रधान मंत्री रहते थे। चौथ जो था दोस्तों मतलब भूमि कर का एक बटा चार था और जो सरदेशमुखी कर था वो एक बटा दस था। यानी कि अगर के आपके भूमि पर दस केजी अनाज उपज हो रहा है तो एक केजी अनाज आपको शिवाजी को देना है वहां पे। और दो प्रकार के कर थे, एक था चार किलो में ही एक केजी देना था और एक दस केजी में एक केजी था, वो अलग अलग लोगों के लिए था। ठीक, यहाँ पे देखिए सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी एवं जय सिंह के बीच पुरंदर की संधि हुई। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है सवाल, पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो शिवाजी और जय सिंह के बीच में सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में ये चीज हुआ था। अब यहाँ पे आता है आपका सिख धर्म के बारे में। सिख राज की जो स्थापना था गुरु नानक के द्वारा किया जाता है। इनका जन्म जो हुआ था तलवंडी में हुआ था और गुरु मुखी लिपि का जो आविष्कार किए थे वो गुरु अंगद के द्वारा ये किया गया था, याद रखिएगा। अगला पॉइंट यहाँ पे आता है आपका कि अमृतसर नगर किसने बनवाया? तो गुरु रामदास के द्वारा ये बनवाया गया था। और पूछा जाता है गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया? तो गुरु अर्जुन के द्वारा ये संकलन किया गया था। अकाल तख्त की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो गुरु हरगोविंद सिंह के द्वारा किया गया था। अगर के सिख धर्म से आपसे सवाल पूछा जाएगा तो याद रखिएगा ये इसी में से पूछा जाएगा। कहीं पूछ लेता है कि गुरु गोविंद, गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया था, अकाल तख्त की स्थापना किसने किया था, अमृतसर शहर किसने बसाया था, तो यही सब में सवाल इसमें से बनता है। अगला आता है कि औरंगजेब ने फांसी दी थी किसको, ऊपर में भी बताया औरंगजेब जब पढ़ा रहे थे तो गुरु तेग बहादुर को फांसी दिया था। और खालसा पंथ की स्थापना भी, भी आई है वो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे आपका नवा चैप्टर भी समाप्त होता है। और देख लीजिए कि इसमें कुछ आपका मतलब क्या इंपॉर्टेंट सवाल दिया गया था। मुगलों के उत्तराधिकारी राज्य में कौन सा राज्य आता था? तो अवध था, याद रखिएगा। बंगाल में स्वायत्त राज्य की स्थापना किसने की थी? तो वो किया था मुर्शिद कुली खां के द्वारा ये किया गया था, याद रखिएगा। शिवाजी ने किस वर्ष स्वतंत्र राज्य की स्थापना की? तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में उन्होंने स्थापना किया था। ठीक, उसके बाद है यहाँ पे मराठा परिसंघ का प्रमुख कौन था? तो वो थे पेशवा। सिखों की एक शक्तिशाली राजनीतिक और सैनिक शक्ति के रूप में किसने परिवर्तित किया? तो वो गुरु गोविंद सिंह ने परिवर्तित किया। और यहाँ पे आपका क्लास सिक्स का, क्लास सेवन का, क्लास नाइन का, क्लास टेन का हिस्ट्री होता है समाप्त। ये सारा का सारा चीज चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। और जो नेक्स्ट क्लास आएगी यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं, जो नेक्स्ट क्लास में हम बताएंगे आपको वो क्लास एट का अतीत से वर्तमान भाग थ्री है, जो इसको हम पढ़ाएंगे, जो कि हिस्ट्री का होगा। इसको पढ़ाने के बाद आपको सिक्स, सेवन, एट, नाइन और टेन जो भी हिस्ट्री है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, धीरे धीरे करते करते मैं सिक्स टू ट्वेल्व तक जो भी बुक्स हैं आपके मोस्ट इंपोर्टेंट मैं सब कुछ करा दूंगा। कृपया धैर्य बनाकर बैठे रहिए आप लोग। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय।